हेलो दोस्तों मैं हूँ अनुप्रिया मेरे चैनल में आपका स्वागत है कैसे है आप सब तो अज ममी आ गया है मुझे थोड़ा आरा मिल गया है मतलब उत्ता काम नहीं करना पड़ेगा तो अभी मैं जा रही हूँ एश्रम कार्ड बनाने यहां पर कार्ड बनाने वाले आया ह कि आपने उसमें अंगुठा नहीं लगाया तो वैसे नहीं होगा वह दो नहीं माना जाएगा आपको यहां के बनाना वड़ेगा तो अभी मैं जा रही हूं वहां पर कार्ड बनाने कि आप तक गलती से पैसे आ जाए एकांड में आ जाएंगे तो बहुत अच्छे हैं यही आहांब ही मैं रहती हैं वहां फीनेोग कमाते का लिंग के लिए नेट और नीम होतो बहुत कम चलता है तो वहां पर नेट वकाते हैं दॉ spark कर्ति u आं बहुत हैं भी मुझे जब मैं ब्लॉब को अप्लोड करती हूं तो मुझे दो तीन दिल लग जाते है या मुझे कहीं नेटव काली जगह में जाना पड़ता है क्योंकि मेरे घर पर नेटवक नहीं आते हैं मतलब यहां गाओं में आते ही नेटवक नेटवक की बहुत समस्य होती है तो लोग बचारे नेटवक के लिए काफी कॉम्प्रमाइज करते हैं यहां पे किनकी फ़ोन तो सबके पास है नेटवक नहीं नहीं आ रहा है कोई भी नेटवक आरों ऐसे से नहीं आता है तो क्या कर सकते हैं हैं यह आँसी समस्य होती है यह गाऊ मैं तो हम लोगों को आदत भी मैंनें घर्ग है तक और देखते को chegou शों के सब तो कि रहने कि अ मैं केत में जाए हूँ मुझे आज आलू लगाने है मंमी के साथ मम्मी थोटी तिर घर गई है वह आपिस आईगी तो उसके बाद हम आलो लोगे मुझे थोड़ा खोदना है कि अब तुम्हें थोड़ा साही खोदा है थोड़ा से स्पेस है तो उसमें लगाएंगे अभी मैं आनो जटेते हूं फिर अलो लगाएंगे रोगाने से पहले से टुकड़ों में आलो पेड़ा है और फिर उसको ऐसे गणाने पड़ता है जहां पर अंगुरित होने के चांसे होते हैं उस साइड को अलग काट के फिर उसको उगाएंगे अभी तुम इनने थोड़ा सही खोदा इसको पूर्यक होदुनी में, इन्यादक, इस पिता. मैंने और ममी ने खेट खोद लिया हैं, यहाँ तक बहुत महनत लगी। खोदने में, अब आलू लगाएंगे, मैंने आलू लगाना शुरू कर दिया है, इसको एक-एक लेना है और दबा देना इसको मिट्टी के बीच. ममी आलू अकेले लगे ही, मुझे घर जाना है क्योंकि मुझे अब खाना बनाना है। मैं चलोंगी घर को, ममी आलू लगाएंगे। तो अभी मैं बना रही हूँ, मुड़ी, यह स्नेक्स जैसा होता है, इसको चाहे के साथ खा सकते हैं और ऐसे भी खा सकते हैं। चली मैं दिखाती हूँ कि मैं कैसे बनाऊंगे। यह है मुड़ी, यह चावल पहले पकाने होते हैं फिर उसको सुखाया जाता है और फिर भूना जाता है। यह एक बर भूना हुआ है, लेकिन मैं इसको ओयल के साथ और भूना हूँगी। मैं इसको अ हम पुस्ट पशार कि आहन के मुड़ी बना राखता हैं और अीसत्ती द्ट बहुते हैं। निज़ा दिश्रान की मोड़ी बना हुआ हैं और पुस्ट चूआ हैं एक ऐसे लिसे और बूता हैं और ऩ। मुझे इसके अंदर डालना है और फिर गरम तेल में इसमें पसदा हो जाना है मुड़ी बनके हो गई है तयार यह है चावल का और यह है गयों का अभी जब ठंडा हो जाएगा फिर खाने के काम आएगा चाय के साथ यह ऐसे भी खा सकते हैं सुखा अब बना रही हो पकोड़े अब मैंने इसमें मसाल्य डाल दिया है आलू प्याज धनिया और समिर्च जो भी सब मसाल्यत है मैंने इसको मिलक्स कर लिया है और बनके लिए अब मे शूरू करूँ गिए मैंने अब कर दिया है स्टार्ट ये इसमें पता नहीं क्यों बेसन लगे नी रहा इसमें भी डाल दिया है जाया पुर्पान दिया संपर वीडियो देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आई मेरे चनल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें ठेंक यू जैहिंद